Dard ka rishta 1982 की भारतीय बॉलीवुड फिल्म है, जिसका निर्माण और निर्देशन Sunil Datt ने किया है, जिसमें अभिनेता भी हैं। Smita Patil, डॉक्टर नाजिर हुसैन, Reena Roy और अशोक कुमार ने महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाई हैं। इसमें दिवंगत अभिनेत्री पद्मिनी रामचंद्रन की आंसू और मुस्कान के बाद 12 साल बाद फिल्मों में वापसी हुई थी। यह उनकी अब तक की आखिरी बॉलीवुड फिल्म थी। बात करें अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो रविकांत एक डॉक्टर है जो अपनी पत्नी अनुराधा के साथ न्यूयॉर्क में रहता है, जो एक डॉक्टर भी है। अनुराधा ल्यूकेमिया पर शोध कर रही है। रवि भारत के प्रति उदासीन है और जब उसे बॉम्बे में टाटा मेमोरियल अस्पताल से सर्जरी के प्रमुख के पद के लिए एक प्रस्ताव मिलता है तो वह वहां लौटने का फैसला करता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अनुराधा अपना शोध जारी रखना चाहती है और भारत नहीं जाना चाहती है। अनुराधा से तलाक लेने के बाद रवि भारत लौट आया। इसके बाद अनुराधा को पता चलता है कि वह रवि के बच्चे से गर्भवती है, लेकिन रवि इस तथ्य से अनजान है। भारत में अपने एक मरीज भारद्वाज का इलाज करते समय उसकी मुलाकात अपनी बेटी आशा से होती है। अपनी मृत्यु से ठीक पहले भारद्वाज ने रवि से वादा किया था कि वह आशा से शादी करेगा। आशा और रवि शादीशुदा हैं। आशा की बेटी को जन्म देते समय मृत्यु हो गई थी। खुशबू के 11वें जन्मदिन के तुरंत बाद उसे ल्यूकेमिया का पता चला। टाटा मेमोरियल के एक साथी डॉक्टर की सिफारिश पर रवि उसे न्यूयॉर्क शहर के एक अस्पताल में ले जाता है, जहां अनुराधा उसकी डॉक्टर है। अपने कैंसर को ठीक करने के लिए खुशबू को मेल खाने वाले रक्त समूह और जीन वाले दाता से अस्थि मज्जा प्रत्यारोपण कराना होगा। शशि को एक आदर्श साथी मिल जाता है और वह मज्जा दान कर देता है। रवि को पता चलता है कि शशि उसका और अनुराधा का बेटा है। अंतिम दृश्य में जब रवि, खुशबू और शशि भारत आ रहे होते हैं तो हर कोई हवाई अड्डे पर एक साथ आता है। अनुराधा भी उनके साथ शामिल हो जाती है और सभी खुशी-खुशी एक साथ मिल जाते हैं। बात करें अगर इस फिल्म के मुख्य कलाकारों के बारे में तो प्रेमचंद भारद्वाज के रूप में अशोक कुमार, डॉक्टर रविकांत शर्मा के रूप में Sunil Datt, आशा भारद्वाज के रूप में Reena Roy, डॉक्टर अनुराधा के रूप में Smita Patil, डॉक्टर नाज हुसैन डॉक्टर नजमा के रूप में, अनुराधा की मां के रूप में पद्मिनी, अनुराधा के पिता के रूप में मदनपुरी, डॉक्टर मुखर्जी के रूप में सिमी गरेवाल, इफ्तिखार को टाटा अस्पताल प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया था। खुशबू रविकांत और आशा की किशोर बेटी के रूप में, लॉन्ड्री मैन के रूप में सुंदर, जोसेफ के रूप में जॉनी लीवर, खान पठान सुरक्षा गार्ड के रूप में कर्नल राजकुमार कपूर, जॉन के रूप में यूनिस परवेज, श्री चौबे के रूप में सत्येंद्र कपूर, डॉक्टर खान के रूप में त्रिलोक मलिक, पद्मिनी कोल्हापुरे अतिथि भूमिका में आदि सभी लोगों ने काम किया है। बात करें अगर इस फिल्म के गीत संगीत के बारे में तो इस फिल्म में कुल सात गाने हैं। पहला है कौन हूँ मैं क्या नाम है मेरा, इसको लता मंगेशकर ने गाया है। दूसरा है बाप की जगह माँ ले सकती है, इसको किशोर कुमार ने गाया है। तीसरा है गणपति बप्पा मोरया, इसको हरिहरन ने गाया है। चौथा है मेरे मन मंदिर का, इसको चंद्रशेखर ने गाया है। पांचवा है यू नींद से वो जाने चमन जगा उठी है, इसको किशोर कुमार ने गाया है। छठवां है प्यार बहुत शानदार चीज है, इसको उषा उत्तुप ने गाया है। सातवां और आखिरी है बाप की जगह माँ ले सकती है, इसको किशोर कुमार ने गाया है।
तो दोस्तों आप लोग वीडियो कैसा लगा, पसंद आए उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।